हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक रिव्यू, और ये रिव्यू है नेचर्स की ब्लीच का। ये गोल्ड की ब्लीच है और इसे मैं अपने फेस पर आपको लगाकर दिखाऊंगी। इसकी सारी जानकारी मैं आपके साथ शेयर करूंगी, तो वीडियो में बने रहिए और वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, इसकी बाहर से जो पैकिंग है वो कुछ इस तरह से आएगी। और अब हम इसका प्राइस देख लेते हैं। इसका प्राइस है सत्तर रुपये और इसका वेट है अड़तालीस ग्राम। अड़तालीस ग्राम में आपको ये सत्तर रुपये की मिलेगी। इससे छोटी वाली ब्लीच भी आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगी, जो शायद चालीस से पचास के बीच में होगी। तो अब हम देख लेते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। तो इसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स मिलाए गए हैं। यहाँ पीछे लिस्ट दी है, आप जब इसे ख़रीदो तो आप पढ़ सकते हो। अब हम इसे खोलकर देख लेते हैं। तो मैं आप आपको इसे खोलकर दिखा देती हूँ और इसे किस तरह से लगाना है, कितना एक्टिवेटर, कितनी क्रीम आपको लेनी है, वो मैं सब दिखा देती हूँ। तो देखिए, सबसे पहले तो यहाँ पर ये एक्टिवेटर है और इसके बाद में इसमें एक एलोवेरा जेल फ्री आया है जो दस रुपये का है। तो इसे हम हटा देते हैं क्योंकि इसका अभी कोई काम नहीं है। और इसके बाद में ये ब्लीच क्रीम है, आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से ये दिख रही है। तो ये ब्लीच क्रीम है और इसके साथ ही आई है ये प्लास्टिक की स्पून, जिससे आप इस ब्लीच क्रीम को आसानी से निकाल सकते हैं। तो चलिए अब मैं एक बर्तन ले लेती हूँ और उसमें ये ब्लीच क्रीम निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर मैं इस प्लास्टिक की चम्मच से ब्लीच क्रीम निकालूंगी। तो दो चम्मच ब्लीच क्रीम मैं यहाँ पर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच ब्लीच ले ली थी और अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक्टिवेटर पाउडर, जो कि ब्लीच क्रीम के साथ ही आता है। और इसमें जब आप दो चम्मच ब्लीच लोगे तो आपको दो चुटकी ये एक्टिवेटर पाउडर डालना है। और अब मैं इसमें दो चुटकी एक्टिवेटर पाउडर आपको डालकर दिखा देती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर जो एक्टिवेटर पाउडर लिया है वो दो चुटकी के बराबर है और अब मैं इसे इस ब्लीच क्रीम में डालूंगी। तो फ्रेंड्स याद रखें, अगर आप एक चम्मच ब्लीच क्रीम लेते हैं तो आपको एक चुटकी एक्टिवेटर पाउडर डालना है। अगर आप दो चम्मच लेते हैं तो आपको दो चुटकी एक्टिवेटर पाउडर डालना है, क्योंकि एक्टिवेटर पाउडर बहुत तेज़ होता है और इसलिए इसको डालते समय बहुत सावधानी रखनी चाहिए। अगर ये ज़्यादा हो जाता है तो स्किन जल सकती है, रेड हो सकती है, इसलिए आप इसको डालते समय याद रखें। अब इसे अच्छे से हमें दो मिनट तक मिक्स करना है। दो मिनट तक लगभग आप ऐसे ही चलाते रहें। आप चाहें तो चम्मच से चला सकते हैं या मैं तो यहाँ पर फिंगर से चलाऊंगी, क्योंकि ये फिंगर से अच्छे से मिक्स हो जाएगा, इसलिए मैं इसे फिंगर से ही करूँगी। तो फ्रेंड्स याद रखें, एक्टिवेटर को डालते समय आप ज़रूर सावधानी रखें और इससे पहले आप पैच टेस्ट कर लें। अगर आपको जैसे आप पहली बार ब्लीच कर रहे हैं तो आप थोड़ी सी ब्लीच को अपने हाथ पर लगाकर देखें। अगर आपको जलन खुजली ना हो तो आप इसे अपने फेस पर लगा लें।
तो देखिए फ्रेंड्स, ब्लीच तैयार है और अब अब मैं इसे फेस पर लगाकर दिखा देती हूँ। तो सबसे पहले मैंने अपने फेस को अच्छे से धो लिया था और अब मैं इसे लगाकर दिखा देती हूँ। तो ध्यान रखें कि ये जो ब्लीच है इसे लगाने के बाद में दस से पंद्रह मिनट तक आपको इसे अपने फेस पर रखना है और फिर ठंडे पानी से फेस को धोना है, साबुन से फेस को नहीं धोना है। और एक घंटे के बाद में फिर फेस पर आप कुछ लगाइए, तुरंत मत लगाइए, इतना आपको करना है। तो आंखों के आसपास के एरिया को छोड़कर सारे फेस पर आप इस ब्लीच को लगा लें। आप चाहें तो हाथों पर, पैरों पर या फुल बॉडी पर भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए हमारी ब्लीच तैयार हो चुकी है लगकर और दस मिनट बाद मैं अपना फेस धो लूँगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ब्लीच लगाने के बाद में देखना हो तो आप थोड़ी सी अपर लिप के ऊपर ब्लीच हटाकर देख लें। अगर आपके बाल सुनहरे हो गए होंगे तो आपकी ब्लीच हो गई है, इसका मतलब फिर आप अपने फेस को धो लें, इतना आप कर सकते हैं। तो ये था मेरा ब्लीच का वीडियो। अगर आपको पसंद आया हो तो छोटी सी लाइक कर दीजिएगा। Thank you.